हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं दोस्त? मैं नॉलेज सर आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। और आज का वीडियो मैं लेकर आया हूं दोस्त क्लास ट्वेल्थ का हिंदी चैप्टर का। और हिंदी का यह मॉडल सेट है दोस्त 2024 में, जो कि बिहार सरकार के द्वारा जो निकला है, तो बिहार बोर्ड के द्वारा। तो प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़रूर देखिए और अच्छा लगे तो लाइक भी करना, ठीक है। लेकिन टोटल क्वेश्चन जरूर देखना, कॉपी में नोट भी कर लेना। वीवीआई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप एग्जाम देने वाले हैं तो। तो चलिए ऐसा ही ये एक आ, सोच लीजिए कि सेम आपके क्वेश्चन पेपर पर ऐसे ही रहेगा, सिर्फ मॉडल सेट नहीं लिखा होगा। लिखा रहेगा तीन घंटे पंद्रह मिनट का क्वेश्चन है, ये टोटल देख लेना। ये आपका मतलब आपके एग्जाम के लिए बहुत ही आ, कुछ क्या बोलते हैं, नीचे परीक्षार्थियों के लिए कुछ निर्देश रहता है, इसको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। और टोटल क्वेश्चन एक एक करके, सॉरी ये नीचे से ऊपर तक देख लेना, ये ठीक है, पढ़ लोगे तो समझ में आ जाएगा आपके लिए निर्देश है करना क्या है। अब यहां से शुरू होता है खंड अ। सबसे पहले प्रश्न संख्या एक से सौ तक के प्रत्येक वस्तुनिष्ठ प्रश्न के साथ चार चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से एक सही है और आपको एक सही आंसर बताना है, ठीक है। तो सौ में से पचास ही आंसर आपको एग्जाम में करना है, बट मैं यहाँ पे सौ में से सौ बताने वाला हूं। आपको जो अच्छा लगे, आपके लायक लगे कि यस मैं इसको बना सकता हूं, तो बढ़िया से देख लीजिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं बाबू। पहला क्वेश्चन ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि पहला क्वेश्चन है दोस्त, नारी और नर एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमाएं हैं, ये किस पठित पाठ की उक्ति है? तो मेरे प्यारे छात्र, जो भी लड़का पढ़ा होगा अर्ध नारीश्वर, रामधारी सिंह दिनकर जी का यह लिखा हुआ गद्य खंड में है, ठीक है। बहुत ही वीवीआई है कि पुरुष और स्त्री शिव जी के, यानी याद रखना शिव भगवान के कल्पित रूप हैं, ये लिखा है आपके चैप्टर में, ठीक है, मैं पढ़ा दिया हूँ क्लास में। दूसरा करा दोस्त, जे कृष्ण मूर्ति की रचना कैसी है, वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है। और आपको बताना है कि सर जी जे कृष्ण मूर्ति की रचना शिक्षा शास्त्र, क्या नाम हुआ उनके लेख का नाम क्या बाबू? शिक्षा शास्त्र। बहुत ही इंपॉर्टेंट यह चैप्टर शिक्षा, ओके। कितना नंबर? ऑप्शन नंबर मारना सी। तीसरा क्वेश्चन है ये, मैं तो बोलूंगा कि आप लोग जरूर हिंदी के जो भी गद्य और पद चैप्टर हैं उनके लेखक का नाम याद कर लीजिए, और कौन क्या है, कौन आत्मकथा है, कौन एकांकी है, ठीक है, ये सब याद रखिए, कौन छपे है, जूठन क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट आपने पढ़ा है, ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का लिखा हुआ चैप्टर है जूठन, और जूठन एक आत्मकथा है। क्या दोस्त? आत्मकथा। ये सब किताब है। ईद का चांद होना मुहावरा है। मैं दोस्त डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं टेलीग्राम का, जरूर उस पर जाइएगा। और मैं जो वीवीआई एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मुहावरा डाल दिया हूं अपने टेलीग्राम में, आप लोगों को वीवीआई मुहावरा दिया हूं, प्लस में अनेक शब्दों के बदले एक शब्द डाल चुका हूं टेलीग्राम पे। विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द है, ये सब आप जरूर देख लेना, ठीक है दोस्त। यहाँ पे कह रहा है ईद का चांद होना माने बहुत दिनों पर दिखना, चार का आंसर ए। पांचवा ये अंधे की लकड़ी मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो मुहावरे का अर्थ होता है एकमात्र सहारा, एकमात्र सहारा, अंधे की लकड़ी। छह नंबर क्वेश्चन का ये अधजल गगरी छलकत जाए, लोक लोक ये क्या है? लोकोक्ति है, का अर्थ क्या होता है? आवश्यकता से अधिक प्रदर्शन करना, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट यह चैप्टर है सबके लिए और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन भी है। सात नंबर ये नाच न जाने आंगन टेढ़ा, सुने ना, यानी कि बहाना करना, कोई काम करने तो आता है नहीं, बस आप लोग बोलते हैं कि यस। अगर जैसे देखते हैं ना आप लोग क्रिकेट खेलते हैं, बैट लेकर गए फील्ड में और उसी बैट से कोई मार करा गया अस्सी रन, और आप गए फुल टस, उधर से बॉल आया, आपने मारा, वहीं पे बॉल ग्राउंड में उठ गया, कैच हो गए, तो क्या बोलते हैं, अरे यार कौन हमें ये बल्ला दे दिया, बॉल में आ, बैट में तो स्टॉक ही नहीं है। तो ये होता है बहाना, बहाना मत कीजिए, ठीक है। तीन तेरह होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तीन तेरह होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है भाई? इधर उधर सब छीटा आ जाना, यानी तितर बितर हो जाना, ठीक है। इंग्लिश में बोलते हैं एट सिक्सेस एंड सेवेंस। हीरा शब्द कौन सी संज्ञा? सोना, चांदी, हीरा, लोहा, वैसे वैसी वस्तु जो ठोस हो, द्रव हो, गैस हो, जिसे मापा तौला जाता हो, जिसे दूसरे वस्तु का निर्माण होता हो, उसे हम लोग द्रव्यवाचक संज्ञा बोलते हैं। पढ़े कि नहीं आप लोग? द्रव्यवाचक, द्रव्यवाचक में याद रखना तीन चीज आता है, ठोस तो हीरा ठोस में आएगा, द्रव्य, द्रव्य में क्या चल जाएगा, वाटर, ऑयल और गैस, और गैस में क्या हो जाएगा आपका, स्मोक हो जाएगा, ठीक है। चलिए, बुढ़ापा शब्द कौन सी संज्ञा है? तो मेरे प्यारे सब बच्चे याद रखना, जिसमें लगा होगा आपा, ये हमेशा भाववाचक होता है। बुढ़ापा क्या बोले बाबू? बुढ़ापा वैसी संज्ञा जिसे ना देख सकते हैं ना छू सकते हैं, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, वो होता है हमारा भाववाचक संज्ञा। काशी शब्द कौन सी संज्ञा है? काशी नाम हो गया, ठीक है। काशी या तो किसी व्यक्ति का नाम, किसी जगह का नाम काशी भी है, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा बोलना। ग्यारह का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। वैसी संज्ञा जिस पर किसी एक व्यक्ति का या वस्तु का स्थान का अधिकार हो, जिसे किसी एक का नाम लेने से उसका समस्त जाति का बोध हो, ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाती है।
सभा, सभा शब्द कौन सी संज्ञा है? अ, सभा, अब बताओ, सभा बहुत सारे सदस्यों से मिलकर सभा बनती है, समूहवाचक। वैसी संज्ञा जिसे किसी समूह, संगठन, किसी झुंड आदि का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। ओके, मनुष्य शब्द कौन सा संज्ञा? मनुष्य, मनुष्य तो हम सब मनुष्य हैं। मनुष्य से क्या पता चलता है कि किसी खास नाम नहीं, किसी एक का नाम लेने से उसके समस्त जाति का बोध हो, जिस पर सबका अधिकार हो, जातिवाचक कहलाता है। याद रहेगा? गुड। चौदह नंबर ये क्वेश्चन, सजावट कौन सी संज्ञा है? तो उस समय क्या बताए थे? बुढ़ापा, आपा, और जिसमें आ जाए सज में होता है आवट, सजावट, बनावट, ठीक है, जहां मिल जाए भाववाचक संज्ञा। क्या बोलेंगे दोस्त? भाववाचक संज्ञा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? पर्यायवाची का मतलब होता है मिलता जुलता शब्द, याद रखना। कौन सा इसमें चारों में ध्वनि है कि नीना, निनाद है कि नाद है, अब बताना है आपको, तो बताना दोस्त कि इनमें से कोई नहीं है शब्द का पर्यायवाची, ठीक है, इनमें से सभी, ओ सॉरी गलती से हम बोल दिए, इनमें से सभी, इनमें से सभी। निनाद मने भी शब्द होता है, नाद मने भी शब्द होता है, ध्वनि मने भी शब्द होता है। सोलह नंबर, गंगा शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? बड़ी वीवीआई क्वेश्चन है। तो कहना गंगा का सर हम लोग पर्यायवाची बोलते हैं मंदाकिनी को, नदी का नाम है, ठीक है। सत्रह नंबर, सुंदर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो देखिए कुरूप तो उल्टा हो गया, कुरूप तो इसका विलोम शब्द हो गया। ललित, ललित होता है बाबू, क्या बोलना है? ललित। ओके, नेक्स्ट आइए, राजा शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अब राजा आपने शब्द सुना है, नृप भी होता है, भूपति भी होता है, नृपति भी होता है, सब में पति लगा है, तो हम यहाँ पे बोलें उपयुक्त सभी, ये ऑप्शन नंबर डी। ओके, अब आइए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस देखते हुआ, पय शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? पय, पेयजल होता है वो पय। अब पय का मतलब क्या? पानी, तालाब, जल, दूध। अब बड़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखो पेय माने पानी होता है, पेय, लेकिन यहाँ पे पय है, पय का मतलब दूध होता है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट, सूर्य शब्द का पर्यायवाची, तो सूर्य माने भास्कर, देखें भास्कर, दिनकर, ये आपका पर्यायवाची शब्द होता है सूर्य का, और बहुत ही भीवे, बहुत बार पूछ चुका है, इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। इक्कीस नंबर, संवत शब्द का संधि विच्छेद करें, तो समवत, अब समवत समजोरवत, तब ना ये जो हमारा म है म, अब म में यहाँ पे जो देखिए हलन दिया है, यही अनुस्वार में बदल जाता है, ठीक है, स के ऊपर, तो समवत। इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बी। हम पढ़ाएं दोस्त आप लोगों को, व्यंजन संधि में आप लोग पढ़े होंगे। सदाचार शब्द का संधि विच्छेद बताइए, तो सदाचार। अब <clears throat> कैसे तो को द में बदलेंगे, सत जोड़ अचार, तब जाके क्या बनता है बाबू, सदाचार, कि सद जोड़ अचार, तो यहाँ पे सद में आ लग गया तो ये हलंत हट के इसमें जुटेगा सदाचार, सद जोड़ अचार, सद जोड़ अचार सदाचार। भी भी आई है, बहुत बार पूछा है दोस्त, इसलिए इसको आप जरूर याद कीजिए। नायक, नए जोड़ अक, नायक, खलनायक, नए जोड़ अक, तेईस का भी भी आई क्वेश्चन, नायक, ठीक है, गायक, ये सब याद रखना, नायक गायक बहुत बार पूछता है। चौबीस उद्गम, तो यहाँ पे तो शब्द बदल गया है, <clears throat> अपने ही वर्ण के तीसरे वर्ण में परिवर्तन होता है। उद जोड़ यानी उत जोड़ तब होता है गम, उद्गम। चौबीस नंबर क्वेश्चन और चौबीस का आंसर डी, उद जोड़ गम, ठीक है, उद्गम, उद, उद जोड़ गम ये वाला है। और पच्चीस परीक्षा शब्द का संधि विच्छेद बोलिए, परिजोड़ इच्छा। अब परिजोड़ इच्छा में कौन परी होगा ध्यान देना है, तो कहना सर र यहाँ पे छोटी ई और प्लस छोटी ई मिलकर हो गया बड़ी ई, ये हो गया दीर्घ स्वर, क्या हो गया दीर्घ स्वर, परीक्षा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, हताहत शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, तो कहना सर हत जोड़ आहत, हत जोड़ आहत। अब ये त में कुछ इसका स्वर निकालेंगे तो बीच बाहर आता है अ, और इधर भी क्या है आ, तो अ आ जोड़ आ जब मिलता है तो दोनों मिलके आ बनता है, इसी को तो संधि बोलते हैं। दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे संधि बोलते हैं। सभा शब्द क्या है, हाँ अब बताइए। सभा जब ना समझ में आए तो कोई वाक्य सोचना। सभा समाप्त हो गई कि समाप्त हो गया, समाप्त हो गई। सभा बुलाई गई है कि बुलाया गया है, बुलाई गई है, यानी कि सभा शब्द स्त्रीलिंग है, क्या है, स्त्रीलिंग है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, सभा स्त्रीलिंग है, ठीक है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, आत्मा शब्द क्या है, आत्मा, आत्मा, आत्मा निकल गया कि आत्मा निकल गई, ध्यान से बताना है। आत्मा निकल गया कि निकल गई, आत्मा निकल गई, ठीक है। उसकी आत्मा कि उसका आत्मा, उसकी आत्मा, स्त्रीलिंग शब्द याद रखना, उसकी आत्मा, मेरी आत्मा, तुम्हारी आत्मा, ठीक है। ये सब वाक्य बनाकर देखना। जी शब्द क्या है, जी, जी आ रहा हूं, जी जा रहा हूं, जी खा लिए। उनतीस नंबर, और उनतीस शब्द पुल्लिंग बोलना, जी, ठीक है, जी खाली नहीं, जी खा लिए। उनतीस। आयु शब्द क्या है, तुम्हारी आयु, उसकी आयु लंबी हो, ठीक है। आयु बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है और यह होता है हमारा आयु। आयु शब्द बोलना कि स्त्रीलिंग, आयु, तुम्हारी आयु, तुम्हारा आयु नहीं, तुम्हारी आयु, उसकी आयु, मेरी आयु, इसे वाक्य में बनाकर देखना। परीक्षा शब्द क्या है, परीक्षा, परीक्षा छूट गई, ठीक है, परीक्षा चल रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है इकतीस नंबर वीवीआई क्वेश्चन, इकतीस का बी स्त्रीलिंग, ठीक है। परीक्षा चल रही है, परीक्षा छूट गई। महिमा शब्द क्या है, जो मैं बता रहा हूँ सब वीवीआई नोट कर लेना। महिमा बहुत बार पूछ चुका है, महिमा शब्द क्या है, स्त्रीलिंग की पुल्लिंग। महिमा तो लड़की का ही नाम होता है, स्त्रीलिंग है। महिमा, आपकी महिमा, उसकी महिमा, तुम्हारी महिमा अपार है। उपवन शब्द में उपसर्ग बताइए। तो सबसे पहले तो आपको ढूंढना है पवन। क्या ढूंढना है बाबू? तैंतीस नंबर क्वेश्चन वन, और वन में बता देना है उपवन। हाँ, वन जंगल, और जंगल में क्या लगा उपवन, ठीक है। तैंतीस नंबर का ए। चौंतीस, प्रतिनिधि शब्द में उपसर्ग बताइए। प्रतिनिधि शब्द का उपसर्ग बताइए, कोई बंदा बता देगा। निधि एक मूल शब्द है और इसमें लग गया प्रति, तब जाकर बनता है प्रतिनिधि, प्रतिदिन, प्रति क्षण, प्रत्येक। सुकर्म शब्द का उपसर्ग क्या है? तो सबसे पहले तो हमारा मुख्य शब्द इसमें ढूंढे कर्म, ये हो गया मूल शब्द, इसका अर्थ निकलता है, और इसमें जुट गया सु, तो पैंतीस का अर्थ हो गया सुकर्म, option number B, option number B. छत्तीस बताइए, आनंदित शब्द में प्रत्यय क्या है? आनंदित, तो सबसे पहले प्रत्यय ढूंढना है, तो पहले तुम मूल शब्द खोज लो भाई, तो मूल शब्द हो जाएगा हमारा आनंद, क्या हो जाएगा? आनंद। अब बच गया इत, तो छत्तीस नंबर क्वेश्चन में हमारा पर्याय अथी, प्रत्यय हो जाएगा जो बाद में जुड़ता है, याद रखना है प्रत्यय बाद में जुड़ता है। मान लो कि ये तुम्हारा मूल शब्द है, क्या दोस्त, ये हो गया हमारा मूल शब्द, आ मूल शब्द ये हो गया। अब इस पे यहाँ को जुटेगा तो ये होगा उपसर्ग, बाद में जुटेगा इधर तो ये हो जाएगा प्रत्यय। अब आया समझ में? चलिए अब बताइए, आनंदित हो गया। टिकाऊ शब्द में प्रत्यय, तो सबसे पहले टिक मेन शब्द, मुख्य शब्द ढूंढिए मेरे प्यारे छात्र, मैं जिसे बता रहा हूँ एकदम ध्यान देना है। पहले ढूंढो टिक, और टिक औ की आओ, आओ, तो सैंतीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन बी नंबर, ठीक है। पढ़ाई, तो पहले पढ़ हो गया, अब पढ़ में क्या गया आई, तो शब्द में पढ़ते आराम से बता सकते हो। आई, आई कहाँ है? ए नंबर, अड़तीस का ऑप्शन ए हो गया। कोई दिक्कत? उनचालीस, आकाश शब्द का विलोम क्या होगा? आकाश माने ऊपर होता है, विलोम पताल, अगर ये भी नहीं आएगा तो पढ़ने से क्या फायदा, आकाश का उल्टा पताल होता है। चालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पुरस्कार शब्द का विलोम उल्टा दंड होता है। पुरस्कार, सम्मान, ये सब एक शब्द है, पुरस्कार का उल्टा दंड, यहाँ अपमान दिया है तो अपमान सम्मान का उल्टा होता है, ठीक है, ये मत पुरस्कार मत, सम्मान का उल्टा अपमान।
इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, कृपा शब्द का विलोम। कृपा, भगवान हम पे कृपा कीजिए, और कृपा का मतलब क्या होता है? किसी पे दया दिखाना, ठीक है। अब कृपा का जब उल्टा जाएंगे तो क्या मिलेगा? कोप, ये होता है। दया होगा नहीं, करुणा भी वही है, ठीक है, आशीर्वाद भी वही है। अर्वाचीन शब्द का विलोम क्या होगा? अर्वाचीन। अब अर्वाचीन बहुत पहले चला जाइए तो हम जब बयालीस नंबर क्वेश्चन बताएंगे तो क्या देगा? प्राचीन, पुराना, अर्वाचीन नया, ओके। कृतज्ञ शब्द का विलोम तो कृतघ्न होता है। कृतज्ञ का उल्टा कृतघ्न, क्या होता है बाबू? कृतघ्न। कृतज्ञ जो किसी उपकार होता है, कृतघ्न जो आपके उपकार को भूल जाए, बेशर्मी। अस्थावर शब्द का विलोम क्या होता है? अस्थावर तो होता है जो अपना स्थान बदलता रहता है, अस्थावर। चौवालीस नंबर क्वेश्चन, अस्थावर जंगम। चौवालीस का आंसर बोलना है बी नंबर, ओके, जंगम। धनहीन शब्द कौन सा समास है? धन से हीन, जो धन से हीन है तो इसमें से कारक का विभक्ति है, और जिस शब्द में कारक की विभक्ति लगी रहती है उसे कर्मधारय बोलते हैं। क्या बोलते हैं बाबू? कर्मधारय। ओ सॉरी, कर्मधारय नहीं, हम गलती बता रहे हैं, कर्मधारय तत्पुरुष। मेरे प्यारे छात्र, तत्पुरुष, तत्पुरुष में कारक का चिन्ह आता है, ठीक है। कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपादान से, से मैंने अलगाव। अब कर्म धनहीन, धन से हीन, आ कर्म धारय दूसरा हो गया, ठीक है। पैंतालीस का आंसर बी नंबर, ठीक है। चल छियालीस देखिए, त्रिदेव शब्द कौन समास है भाई? त्रिदेव, त्रिदेव, त्रिदेव किसको बोलते हैं? शंकर जी को बोलते हैं। या अब यहाँ पे शंकर जी नहीं है तो तीन देव, जिसमें संख्या का बोध होता है, और संख्या का बोध होता है तो किसमें चल जाएगा जल्दी बताइए? वो चल जाएगा आपका द्विगुण समास में। तो द्विगु बता देना, जिसमें संख्या, जिसमें पहला शब्द संख्या हो। अगर पहला शब्द संख्या है और दूसरा कोई संज्ञा है, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग बोलते हैं द्विगुण समास। भाई बहन, अगर पहला शब्द दूसरे शब्द का अपोजिट हो, माने एक शब्द और दो शब्द, बीच में योजक चिन्ह हो और दोनों एक दूसरे का अपोजिट हो, उल्टा हो, ठीक है, तो द्वंद्व बोलते हैं, बी नंबर। सैंतालीस का बी, सैंतालीस का बी। अड़तालीस देखिए, स्वर्ग प्राप्त शब्द कौन सा समास है? स्वर्ग को प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त तत्पुरुष हो गया, इसी में तक कारक का भेद है, तत्पुरुष, स्वर्ग को प्राप्त। पीताम्बर शब्द कौन सा? पीला है इसका अंबर, पीताम्बर, ये तो बहुव्रीहि हो गया, बहुव्रीहि समास। उनचास नंबर क्वेश्चन बोलेंगे बहुव्रीहि, ऐसा समास जिसका दोनों पद का वैल्यू जीरो, लेकिन ये दोनों पद मिलके एक तीसरे पद का निर्माण करते हैं, बहुव्रीहि बोलते हैं, ठीक है। समास हम पढ़ाएं क्लास में। आजीवन, ऐसा समास जिसका पहला शब्द क्या हो, अवय हो, आजीवन, जीवन भर, ठीक है, इसको अवयी भाव बोलते हैं। पचास नंबर क्वेश्चन अवयी भाव, ठीक है। इक्यावन, अपमान शब्द का विशेषण क्या होता है? अपमान, अपमान नाम सुने, अपमानित, अपमान, अपमानित, ठीक है। रोमांच शब्द का विशेषण क्या होगा? रोमांचित, रोमांचित नाम सुने रोमांच का, रोमांचित, बहुत ही रोमांचित फिल्म थी। तिरपन आइए, भूगोल शब्द का विशेषण क्या होगा? भौगोलिक, भौगोलिक, भूगोलिक मत बोलना, भौगोलिक। जहां जहां इत, ईक, ठीक है, अपमानित या ईत, ईक, ये सब विशेषण की पहचान है। शिव शब्द का विशेषण, शिव का विशेषण शैव होता है, शैव। याद रखना बुआ, सन्नू और शिवानी मत बोल देना, शिवी, शैव क्या बोलते बुआ? शैव। ये पूछा है, बहुत बार पूछ चुका है। सप्ताह शब्द का विशेषण साप्ताहिक, आगे ना इक, इक शब्द, इस पर ध्यान देना, इक, इक शब्द साप्ताहिक, साप्ताहिक, ओ साप्ताहिक ये नहीं ना है, साप्ताहिक। पचपन नंबर क्वेश्चन साप्ताहिक, सी यहाँ पे साप्ताहिक, जहाँ पे इक दिखाई दिया, हम यहाँ साप्ताहिक पढ़ते, स्त्रीलिंग से छोटा। सब संपादक शब्द का विशेषण संपादकीय चैप्टर आता है आप लोग के अथी में, अखबार में, संपादकीय। छप्पन नंबर क्वेश्चन का आंसर ए। संतावन, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? छह, याद रखना, सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं। अभी अभी आप लोग को पढ़ाए थे कौन कौन? पुरुषवाचक सर्वनाम, उसके बाद हो गया आपका निश्चयवाचक सर्वनाम, ठीक है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, ये सब अभी आप लोग पढ़े होंगे। और अब वर्तमान काल के कितने भेद होते हैं? वर्तमान काल पढ़े हैं, वर्तमान काल के कितने भेद होते हैं? तीन। वर्तमान काल के कितने भेद होते हैं? तीन। उनसठ नंबर, प का उच्चारण स्थान क्या है? प फ ब, प वर्ग, प वर्ग होता है बाबू ओठ से, क वर्ग कंठ से, च वर्ग तालु से, और ट वर्ग मूर्धा से, और त वर्ग दंत से। याद रखना है, पांचों वर्ग का बता दिए, याद रहेगा कि नहीं रहेगा? जब भी क वर्ग पूछे, क वर्ग माने क ख ग घ, तो कहना कंठ, और च वर्ग तालु, ट वर्ग, ट वर्ग बता देना सर मूर्धा, मूर्धा, आ त वर्ग दंत, आ प वर्ग ओष्ठ, हो गया, याद रहेगा। तो प वर्ग, प का उच्चारण स्थान ओष्ठ हो गया। आ न आ गया न, अब न के लिए जब भी मेरे ट ठ न तब मूर्धा बोलना, पूरा ट ठ ड ठ मूर्धा, पूरा क ख ग कंठ। आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन कहाँ के लोगों में सर्वाधिक प्रचलित है? बड़ी भीड़ है ये आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन। पहले चैप्टर आप लोग पढ़ेंगे बातचीत, और बातचीत का यह भी है यूरोप के लोग, कहाँ के लोग? यूरोप के लोग। नेक्स्ट बताइए बुआ, गांव का घर शीर्षक कविता के कवि कौन है? बाप रे बाप, बहुत ही भी है ये गांव का घर। पढ़े हैं कि नहीं आप लोग? गांव का घर वह कहाँ रहा, पढ़े हुए निश्चित ही पढ़े रहे हैं, ज्ञानेंद्र पति जी का है। और बताओ, सौ अनाज एक सुजान शीर्षक उपन्यास के लेखक कौन हैं? तिरसठ नंबर क्वेश्चन वीवीआई है, कहना कि बाल कृष्ण भट्ट जी इनके लेखक हैं। चौबीस बताओ, बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, यह किसने कहा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बातचीत में मिलेगा, और ये बोले हैं बेन जॉनसन। कौन बोले हैं? बेन जॉनसन। पैंसठ नंबर क्वेश्चन, बिसनी, ध्यान सुना बुआ, बिसनी कौन है? तो मानक की माँ है, सिपाही की माँ, पढ़ लेना उसमें मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, ओहो, बिसनी कौन है? मानक की माँ है, ऑप्शन डी। लेखक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है? तो लेखिका होता है, ठीक है। अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है? अभिनेत्री, ये बी नंबर। और ये पृथ्वी को धारण करने वाला के लिए एक शब्द हम लोग क्या बोलते हैं? तो एक शब्द इसको बोलेंगे हम लोग महिधर। क्या बोलते हैं वह? महिधर। ये पृथ्वी को जो, जो धारण करता, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। मृग जैसे नेत्रों वाली के लिए एक शब्द में हम लोग क्या बोलते हैं? तो कहना एक शब्द बोलते हैं मृग नयनी। मृग जैसे आपके नयन है, मृग नयनी। ये टोटल, अ, इन सभी चीज़ों का बाबू हम वीवीआई क्वेश्चन अपने टेलीग्राम पे डाल दिए, जरूर जाकर वहाँ पे आप लोग एक बार विजिट कीजिएगा और सारा क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। अगय का पूरा नाम बताइए क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगय जी के बारे में। उनका पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात वात्स्यायन अगय, पूरा नाम, बाप रे इतना लंबा नाम है इनका, ठीक है। ये ऑप्शन डी। मुक्तिबोध का पूरा नाम क्या है? गजानन माधव मुक्तिबोध, ये है उनका पूरा नाम, ऑप्शन नंबर बी।
और आइए, जिसका जन्म बाद में हुआ हो वह क्या कहलाता है? अग्रज या ज्येष्ठ या अनुज या कनिष्ठ। अग्रज, अ माने आगे, ग्रज मीन्स माने जन्म लेना। बहत्तर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अनुज बोलना, जो बाद में अग्रज नहीं अनुज, अनुज बोलते हैं, जो बाद में जन्म लेता है उसको हम लोग अनुज बोलते हैं, ठीक है। निम्न में शुद्ध शब्द कौन सा है? शुद्ध सुनना है, मिस स्पेल्ड को इंग्लिश में बोलते हैं। निम्न में से शुद्ध शब्द कौन है? प्रसन्न गलती हो गया, प्रसन्न होता है, पुस्तक गलती है, अंधेरा गलती है, तो शुद्ध हो गया स्वर्ग। निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? शुद्ध वाल्मीकि, वाल्मीकि, वाल्मीकि बड़ी वीवीआई क्वेश्चन है, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, और बोलना किसमें शुद्ध है? वाल्मीकि, ये वाला, ठीक है, सी नंबर। और ये आइए पचहत्तर, जिससे किसी बात के न होने का बोध हो उसे एक शब्द में क्या बोलते हैं? तो एक शब्द में बोलते हैं निषेधवाचक, निषेधा, निषेधवाचक। छिहत्तर, निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य। तो निम्न में से शुद्ध शब्द ये है प्रधानाचार्य। आप लोग अगर लिखते हैं आवेदन प्रधानाचार्य के पास तो जरूर आपको पता होगा कि प्रधानाचार्य कैसे लिखते हैं। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, निम्न में से शुद्ध शब्द कौन सा है? प्रियदर्शी गलती हो गया, प्रियदर्शी गलती हो गया, प्रियदर्शी आकि प्रियदर्शी। और सतहत्तर का आपको आंसर बताना है तो सतहत्तर में सही है डी नंबर, प्रियदर्शी। ये अठहत्तर, निम्न में शुद्ध शब्द कौन सा है? विकल्प, विकल्प, विकल्प या विकल्प। तो अठहत्तर का सही आंसर बताना है तो बोला विकल्प होता है सर, ऑप्शन नंबर ए पे जाइए, विकल्प। उनासी, किसी काम में दखल देना क्या कहलाता है? हस्तक्षेप। सीधी बात है, किसी के काम में आप दखल दे रहे हैं तो हस्तक्षेप कर रहे हैं। अस्सी, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, जो बंदा किसी चीज के बारे में जानने की इच्छा रखता हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो उसको सर हम लोग बोलते हैं जिज्ञासु। अब आइए, वन में चरने वाला क्या कहलाता है? अब बताइए, वन में चरने वाला, जो वन में चरता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वनचर। क्या बोलते हैं बाबू? वनचर। वनचर मत बोल देना, वनचर। अब बिरासी, गुण दोष विवेचक क्या कहलाता है? गुण दोष, गुण दोष क्या कहलाता है? विवेचक क्या कहलाता है? तो बिरासी नंबर क्वेश्चन बता रहे हैं सर, ये आलोचक है, किसी के गुण के बारे में, दोष के बारे में, आलोचक। अगय जी का जन्म कब हुआ था? तो कहना सर जी अगय जी का जन्म हुआ था 1911 ईस्वी में। बहुत ही वीवीआई है अगय, पढ़े कि नहीं रोज चैप्टर।
अब देखिए यहाँ पे नामवर सिंह का जन्म कब हुआ? अभी अभी पढ़ाए थे क्लास में। नामवर सिंह का जन्म सर हुआ था 1927 में। अब बताना है निम्न में से पीर, प्रेम के पीर के कवि कौन है? तो मलिक मोहम्मद जायसी, फर्स्ट ही चैप्टर है करबक, पढ़े हैं। अब आइए निम्न में से कौन राष्ट्र कवि हैं? तो कहना सर निम्न में से राष्ट्र कवि दिनकर जी हैं, दिनकर जी को राष्ट्र कवि कहा जाता है। नेक्स्ट, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की नजर में बालकृष्ण भट्ट क्या थे? तो कहना सर बालकृष्ण भट्ट उनकी नजरों में साहित्य के एडिशन थे, साहित्य के एडिशन। निम्न में से लोकनायक जय शब्द किनके लिए प्रयोग किया गया है? तो जयप्रकाश नारायण के लिए। स्वतंत्र आप पढ़े होंगे, संपूर्ण क्रांति। निम्न में से ब्रजराज कुंवर कौन है? तो ब्रजराज कुंवर हैं कृष्ण जी। ब्रज के राज कुंवर जागिए, जागिए ब्रज के राज कुंवर। सूर सागर के रचनाकार कौन हैं? वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा है। सूरदास जी, जब सूर से संबंधित हैं तो सागर जी, सूर सागर, सूरदास। करबक में कौन बात पाई जाती है? प्रेम की महिमा। यस, पहला ही सही जवाब है फर्स्ट, प्रेम की महिमा पाई जाती है। और बानबेर में क्या कर रहा है? नामवर सिंह के गुरु कौन थे? भाई हजारी प्रसाद द्विवेदी थे। फर्स्ट एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, नामवर सिंह का ऑब्जेक्टिव जरूर याद रखना भाई साहब। ओके, कामायनी के रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद, नाम सुने ना निराला जी, जय आप में सभी को याद हो। नो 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 नो, ओ हम निराला मार दिए, जयशंकर प्रसाद यहाँ ना बोल रहे हैं जयशंकर प्रसाद, मार रहे हैं निराला पर। Jaishankar Prasad, option A, option A Kamayani Jaishankar Prasad. हंसते हुए मेरा अकेलापन हिंदी साहित्य की कौन विद्या है? तो बताना है आपको ऑप्शन। ऑप्शन बोला सर डायरी, हंसते हुए मेरा अकेलापन, तभी तो डायरी लिखे हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन कर बाबू, निम्न में से गद्य कविता कौन है? अधिनायक, हार जीत, गांव का घर या प्यारे नन्हे बेटे। पंचानवे नंबर क्वेश्चन का सर हार जीत गद्य कविता बहुत बड़ा है, कविता है लेकिन बहुत गद्य की तरह है, कहानी की तरह। भूषण किस रस के महान कवि हैं? तो कहना वीर रस, ये बहुत बड़ा आता है। छत्रपति शिवाजी के बारे में बखान की है और छत्रसाल की तलवार के बारे में। ओ सदानीरा निबंध किस नदी को आधार बनाकर किया गया है? तो भाई साहब मोस्ट इंपॉर्टेंट गंडक नदी के बारे में कहा गया, उसी को आधार बना कहा गया है। और नेक्स्ट आइए, जायसी किस कालखंड के कवि हैं? वीवीआई क्वेश्चन, तो कहना है कि सर ये आदि कालखंड के कवि हैं।
संत तुलसीदास कैसे कवि हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट, और वो सम समन्वय समन्वयवादी है, समन्वयवादी। और लास्ट कर रहा है किस कहानी का शीर्षक गैंग्रीन था? तो गैंग्रीन एक बीमारी है और ये है हमारा रोज चैप्टर जो पैरों में लोग कांटा चुभने से हो रहा है। सौ नंबर क्वेश्चन का आंसर बी, और ये टोटल सब्जेक्टिव है। कहिएगा तो सॉरी ऑब्जेक्टिव, अगर आप कहिएगा तो मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी डाल दूंगा वीडियो बनाकर, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो भाई एक बार लाइक तो जरूर करना, सब्सक्राइब भी कर लो यार, तब ना सब कुछ मिलेगा। ओके, और टेलीग्राम पे जाके टोटल ऑब्जेक्टिव ले लेना।